नमस्कार दोस्तों, और ऐसा पहली बार है कि हम लोग आपके साथ लाइव जुड़ रहे हैं, और पहली बार लाइव जुड़ने से नहीं, मतलब विदेश मामलों पर हम पहली बार आपके साथ जुड़े हैं, और तो हमारे साथ जुड़िए और हम लोग लगातार कोशिश करेंगे कि हर दिन आपसे इसी वक्त मिला जाए। दुनिया भर की वो बड़ी खबर जो उस दिन की बड़ी खबर होगी हम उस पर आपसे बात करेंगे। फिलहाल बातचीत ये है कि लगातार मैं आपको मिडिल ईस्ट के हालात पर वीडियोस दे रहा हूं और वो वीडियोस आप देख रहे हैं, उस पर रिस्पांस काफी अच्छा आ रहा है। हम चाहते हैं कि आप हमारे साथ लाइव में जुड़े और साथ ही हमें बताएं भी कि किसी और भी सब्जेक्ट पर मिडिल ईस्ट के और के हालातों पर लेकर या दुनिया में बहुत कुछ जो चल रहा है, यूक्रेन रशिया का वार भी चल रहा है, आप तमाम जिन जिन चीजों पर हमसे वीडियो चाहते हैं वो हमें बताइए। हम डिफेंस के वीडियोस भी आप तक लेकर आ रहे हैं। आपको पता है कि आज राफा में जो है इजराइल इन्वेड कर गया है। राफा गाजा का वो हिस्सा जो मतलब पूरा का पूरा गाजा स्ट्रिप तो जीत ही चुका है इजराइल, मतलब वहां से होते हुए अब बिल्कुल आखिरी हिस्से में इजरायली आर्मी जो है वहां तक आ गई। और अब तो राफा से भी जो लोग गाजा, साउथ गाजा से चल करके जो लोग नीचे तक आ गए थे उनको अब वहां से विस्थापित किया जा रहा है, उनको शेल्टर्स में भेजा जा रहा है। लेकिन आप ये सोचो कि राफा जो खुद छोटी जगह है, वहां पर ऑलरेडी जिसकी आबादी पहले दो लाख के आसपास थी, अब वहां पर करीब पंद्रह लाख लोग रह रहे हैं और वहां से लोगों को विस्थापित होना पड़ रहा है। कैसे वो लोग रहेंगे, क्या होगा उनके साथ, आप ये समझिएगा। और दुनिया की तमाम ताकतें, तमाम लोग, यूएन, अमेरिका, दुनिया के तमाम विदेशी देश रुके हुए हैं। और मिडिल ईस्ट में ये पूरा बवाल जो गाजा और इसके बीच चल रहा है, गाजा और इजराइल के बीच, ये कुछ ऐसा नहीं है, ये बिल्कुल स्क्रिप्टेड है और इसके अलग-अलग पहलू हैं, अलग-अलग खिलाड़ी हैं। कुछ खिलाड़ी जो हमारे पीछे आपको दिख रहे हैं, बिल्कुल ये तो पुतिन साहब हैं, खामनेई हैं, और ये तो नई एंट्री है बिल्कुल kim jong un की। ये हम बताए हैं आपको लगातार, इस पर हमने दो तीन वीडियोस भी किए हैं कि आखिर किम का क्या लेना देना है मिडिल ईस्ट में। आपको जो सवाल अगर कुछ पूछना हो तो हमसे कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे, हम आपके सवाल भी लेंगे कि इन वीडियोस में जो हम बता रहे हैं उसके पीछे का मकसद क्या है। और मिडिल ईस्ट में पुतिन का मतलब आपको पता है कि जब अक्टूबर के महीने में जो कुछ इजराइल में हमास ने किया, उसकी उसी दिन ये तय हो गया था कि इजराइल आखिरी दम तक इस लड़ाई को तब तक लड़ेगा जब तक इजराइल ये तय नहीं कर लेता कि अब हमास का कोई भी लड़ाका बचा नहीं। अब दुनिया भर की ताकतें लगी तो हैं इजराइल को रोकने में, लोग चाहते हैं कि इजराइल रुके, लेकिन क्या इजराइल सुन रहा है किसी की? क्या इजराइल अमेरिका की सुन रहा है? इजराइल किसी की नहीं सुनेगा, नहीं सुनेगा। उसके दो कारण हैं। पहला कि वो ये तय कर देगा कि निकट भविष्य में आने वाले दस, बीस, पच्चीस, पचास साल तक कोई भी संगठन या कोई भी आतंकवादी संगठन ये हिम्मत न करे जो कुछ इजराइल में अक्टूबर के महीने में जिस तरह की स्थिति हुई थी। क्या था वो?
अरे वही था जैसा हमने मुंबई में देखा था, वैसा ही मिलता जुलता था। वहां से उनके नागरिकों को अगवा करके हमास के लड़ाके लेकर के चले गए कहाँ? गाजा पट्टी वाले हिस्से में। अब तक 250 से ज्यादा इजरायली नागरिक अब भी हमास के कब्जे में। तो ये सब बवाल चल रहा है। लेकिन आखिर ये जो चीजें एस्केलेट हो गई, इजराइल ईरान के बीच झड़प भी हो गया, मतलब कहिए कि ऐसा पहली बार हुआ कि पहली बार दुनिया के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ कि ईरानी धरती से इजराइल की तरफ रॉकेट छोड़े गए, बैलिस्टिक मिसाइल छोड़े गए, ड्रोन छोड़े गए। अब तक ये सब पीछे से तो सब कुछ हो रहा था, साइड से सब कुछ हो रहा था। जैसे ईरान लगातार क्या सप्लाई कर रहा था, हथियार सप्लाई कह लीजिए, पैसा सप्लाई कह लीजिए, इससे मदद हमास की या फिर उधर हूती विद्रोहियों की कर तो रहा था, लेकिन ये सीधे लड़ाई में पड़ना ईरान के लिए ये बड़ी बात थी। ईरान इसराइल कॉन्फ्लिक्ट भी हो गया, ईरान इसराइल कॉन्फ्लिक्ट रुक भी गया है फिलहाल, लेकिन पिछले छह महीने से पिछले छह महीने से इस वाले हिस्से में, इस ये देखिए, इस वाले हिस्से में, गाजा के हिस्से में जो कुछ चल रहा है वो लगातार चल रहा है। ये कितना बड़ा है गाजा, कितना बड़ा है ये है, पूरा एक किलोमीटर का रास्ता नहीं है, माफ करिएगा, पूरा ये एक घंटे का रास्ता नहीं है, चालीस किलोमीटर का पैच है और इस पर बवाल चल रहा है। और दुनिया के तमाम देश जो ताकतवर देश हैं वो कुछ रोक नहीं पा रहे, कुछ बोल नहीं पा रहे इसराइल को। इसीलिए नहीं बोल पा रहे हैं क्योंकि इसराइल को बोलने की हैसियत दुनिया की उन ताकतों में नहीं है जो उनको रोक देंगे, बोल देंगे। हम हमारे साथ देख रहे हैं कई सारे लोग जुड़े हुए हैं, हम चाहते हैं कि आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, अगर कोई सवाल आपका लेना हो तो हम उस पर भी बात करेंगे। अगर आप किसी और भी टॉपिक पर किसी हमारा लाइव चाहते हैं या वीडियो चाहते हैं तो वो भी हमें बताइए। आपको ये समझना बेहद जरूरी है कि आखिर कैसे, क्या आपको लगता है कि दुनिया में कुछ भी ऐसे ही हो जाता है? एक बात याद रखना दोस्तों, दुनिया के किसी भी हिस्से में, किसी भी देश में कुछ भी ऐसे ही नहीं होता है। आपको पता है कि रशिया यूक्रेन वॉर बहुत लंबे समय से चल रहा है। रशिया दो साल से ज्यादा हो गया और फंसा हुआ है यूक्रेन में, और ये फ्री नहीं हो रहा है। और वो वॉर खत्म, और क्या यूक्रेन की हैसियत ऐसी है कि पुतिन से इतने समय तक यूक्रेन लड़ लेगा? नहीं हैसियत है। लेकिन यूक्रेन को हथियार, पैसा, रसद सब कुछ कौन लोग दे रहे हैं? पश्चिमी देश दे रहे हैं, पूरा का पूरा यूरोप दे रहा है, अमेरिका दे रहा है। तो दो साल ढाई साल से ज्यादा जब पुतिन वहां फंसे रह गए तो क्या पुतिन और उनकी जो एजेंसी है केजीबी, वो ऐसे बैठे रह जाते? फिर प्रॉपर आप देखो, आप एक इंग्लिश में जो सेंटेंस नहीं है कनेक्ट द डॉट्स, आप डॉट्स कनेक्ट करोगे तो आप समझ जाओगे कि जो कुछ मिडिल ईस्ट में हो रहा है, मिडिल ईस्ट में सब कुछ ऐसे ही नहीं हो रहा है। मिडिल ईस्ट में अमेरिका, मिडिल ईस्ट में अमेरिका, अमेरिका का सबसे दुखती रग जो है भारत कब लड़ेगा? भाई ये यूजफुल फैक्ट हमारे भाई हैं, ये कह रहे हैं भारत कब लड़ेगा। देखिए दुनिया का हर देश, जो भी देश है पुराने समय से आज तक लीजिएगा यूजफुल भाई, तो कभी ना कभी हर देश को एक वक्त होता है जब लड़ना पड़ता है। कई बार लड़ाई जरूरी हो जाती है कि आपको दुनिया के साथ साथ अपने भी लोगों को बताना रहता है कि नहीं ये वाला युद्ध तो जरूरी है। तो अभी जो इजराइल, जैसे इजराइल अभी लड़ रहा है ना गाजा में, गाजा में एक मानवीय पहलू आप देखेंगे तो जी वहां पर पंद्रह लाख लोग हैं, इनोसेंट लोग हैं, उनका क्या दोष है, एक हिस्सा ये है। लेकिन इजराइल अगर ये लड़ाई नहीं लड़ेगा, इसको यहीं छोड़ देगा, तो इस बात के खतरे भविष्य में बने रहेंगे कि ऐसे और हमले इजराइल के अंदर जो अक्टूबर में हुआ भविष्य में भी हो सकते हैं। तो इजराइल उस संभावना को खत्म कर देना चाहता है। भारत को एक युद्ध हमारा पेंडिंग है, हमारा वो युद्ध चीन के साथ होगा, इंडी-, पाकिस्तान के साथ होगा, किसके साथ होगा मुझे नहीं पता। ऐसा भी हो सकता है कि हमें टू फ्रंट वॉर लड़ना पड़े, जिसकी बात विपिन रावत करना किया करते थे। हालांकि विपिन रावत 2.4, 2.5 फ्रंट की बात करते थे, 0.5 फ्रंट वो जो देश के अंदर है, आप जानते हैं मैं किसकी बात कर रहा हूं। तो इसीलिए, इसीलिए एक लड़ाई तो भारत को लड़ना ही है। वो हम कब लड़ेंगे, कैसे लड़ेंगे, किनके साथ लड़ेंगे, ये तो वक्त के अधर में है, भविष्य के अधर में है। लेकिन ये बात आप समझ लो, हिंदुस्तान को एक जंग लड़नी है। एक जंग वो होगी जहां से दुनिया के बहुत सारी चीजें तो आपने दुनिया में तय कर दी हैं, अपने स्तर पर भी, विश्व स्तर पर भी, कि भाई ये लक्ष्मण रेखा अगर इंडिया के साथ कोई क्रॉस करेगा तो भारत उसका जवाब देगा। जो भारत अलग अपनी विदेश नीति से हो या फिर मान लीजिए सर्जिकल स्ट्राइक या एयर स्ट्राइक के रूप में जो भारत ने दिया, वो जवाब ही था, वो एक स्टेटमेंट था दुनिया को कि आप हमसे जिस भाषा में बात करेंगे भारत भी उसी भाषा में आपसे बात करेगा।